Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन। ये देखिए इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, बच्चों की frock में, बच्चों की sweater में, shawl में, स्टॉल में डाल सकते हैं। ये बनकर बहुत ही सुंदर लगता है। ये देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो फोर के मल्टीपल से होंगे, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए। और ये जो डिज़ाइन है ये टोटल टेन रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने ट्वेंटी थ्री फंदे लिए हैं, ट्वेंटी फंदे फोर के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। तो चलिए देखते हैं, ये नीचे से मैंने थोड़ा सा बॉर्डर बनाया है। अगर आप ये बॉर्डर सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ जाकर आप सीख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये देखिए स्टार्टिंग के तीन फंदे सीधे बना लेंगे, स्टिच ऐसे ही उतारेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू। ये देखिए टोटल यहाँ पर तीन फंदे हमारे हो गए हैं। फिर देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। फिर धागा आगे करके जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू। ये देखिए यहाँ पर हमारा दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा कम हो गया, यहाँ पर जाली डाली, एक फंदा फिर से हमारा यहाँ पर हो गया है। तो हमारे फंदे फिर से ये कंप्लीट हो गए हैं। स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे, इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, जाली डाली, दो फंदे सीधे बनाई। फिर देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू। फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। इसकी हर रो रॉन्ग साइड उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाई जाएगी, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगी। ये देखिए थर्ड रो है राइट साइड। एज स्टिच ऐसे ही उतारेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब देखिए यहाँ से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे, जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे, वन टू। स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, लास्ट के तीन फंदे सीधे, टू और ये एक फंदा और सीधा। रो थर्ड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड रो फोर्थ सारी उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। रो फिफ्थ है राइट साइड, एज स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। स्टार्टिंग का ऐसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे। फिर से देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, लास्ट में दो फंदे सीधे। देखिए ये लास्ट के दो फंदे हैं, इनको भी सीधा ही बना लेंगे। रो फाइव कंप्लीट हो गई है। रो सिक्स है रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। रो सिक्स कंप्लीट हो गई है। रो सेवन है राइट साइड। देखिए एज स्टिच ऐसे ही उतारेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, जाली डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। स्टार्टिंग का ऐसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे। इसमें हमने दो फंदे सीधे बनाए, जाली डाली, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाया, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, जाली डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से वन टू फंदे सीधे, जाली डालेंगे, स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, लास्ट के दो फंदे सीधे। ये देखिए रो सेवन कंप्लीट हो गई है। रो एट है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रो नाइन है राइट साइड। एज स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे। फिर यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। दो फंदे सीधे, धागा आगे करके जाली डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, जाली डालेंगे, स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। ये देखिए रो नाइन कंप्लीट हो गई है। रो टेन रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। रो टेन कंप्लीट हो गई है और हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। एक बार आप इसकी फर्स्ट रो देख लीजिए कैसे करेंगे। ये देखिए एज स्टिच ऐसे ही उतारेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे। फिर यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे। ये देखिए स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे, फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, लास्ट के दो फंदे सीधे। ये देखिए फिर से हमारा डिज़ाइन फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है और ऐसे ही इसकी one two ten row repeat करते जाएंगे और ये डिज़ाइन बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है फ्रेंड और बनकर बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watching my video.